हेलो बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ का वीक थर्टीन का मैथ्स का Assignment सॉल्व करेंगे। इस Assignment में पार्ट पाँच, क्या यह एक जैसा दिखता है कि प्रश्न दिए गए हैं। तो चलो अपना ये Assignment सॉल्व करते हैं। हमें इस Assignment में बताया गया है कि किसी भी आकृति या फिर किसी अल्फ़ाबेट या अक्षर को अलग-अलग तरह से घुमाने पर यह कैसे दिखता है। कैसे टी को आधा घुमाने पर यह उल्टा हो गया है। अगर हम टी अल्फ़ाबेट लेते हैं और उसे एक बटा चार घुमाते हैं तो वो कैसा होगा, एक बटा तीन घुमाने पर वह कैसा दिखेगा, एक बटा दो घुमाने पर यानी बिल्कुल ही आधा घुमा देने पर वह कैसा दिखेगा और तीन बटा चार घुमाने पर वह कैसा दिखेगा। इस तरीके से यहाँ हर घुमाव यह दिखाता है कि टी में उसकी असल स्थिति में कैसे बदलाव आया है। ऐसे क्वेश्चंस को करने का सबसे आसान तरीका है कि हम मान लेते हैं इन अल्फ़ाबेट के सबसे ऊपर वाले हिस्से को कि वो बारह पर है। जैसे सी का सबसे ऊपर वाला हिस्सा ये मान के चलो कि वो बारह पर है। अब एक बटा चार घुमाव में इसका मतलब होगा कि हमें ऊपर वाले हिस्से को तीन तक ले आना है और इतना ही घुमा देना है, जैसे एक बटा चार में घुमा रखा है। अब तीन से एक बटा दो घुमाव में उसे पूरा छः पर ले आना है, यानी बिल्कुल आधा घुमा देना है। तो सी के ऊपर के हिस्से को घुमा के नीचे ले आओ छः पर। फिर तीन बटा चार घुमाव में नीचे वाले हिस्से को पकड़ो और नौ पर ले आओ और सीधा नौ पर ले आना है तीन बटा चार घुमाव में। और एक पूरे घुमाव में वो वैसे का वैसा ही आ जाएगा जैसे पहले की स्थिति में था। सेम ऐसे ही पी के साथ होगा, ए के साथ और जे के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन में अंग्रेजी के ऐसे अल्फ़ाबेट को पहचानना है जिन्हें आधा घुमाने पर वह अपनी शुरुआत की ही स्थिति में आ जाते हैं और वैसे ही दिखाई देते हैं। सभी अल्फ़ाबेट को नीचे दिए गए डिब्बों में लिखना है। जैसे आई, आई को अगर हम आधा घुमा देते हैं तो वो आई ही दिखाई देता है। ऐसे ही ओ, ओ को भी हम आधा घुमा देंगे तो वो ओ ही लगेगा। एस को भी हम आधा घुमा देंगे एस ही लगेगा। एच, जेड, एक्स और एन, इनको भी अगर हम आधा घुमा दें तो वो अपनी ही तरह दिखाई देंगे। जैसे आपकी स्क्रीन पर दी गई वीडियो में मैं घुमा के आपको दिखा रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन में उन घुमावों पर सही का निशान लगाना है जिन पर आकृति असल स्थिति के समान दिखती है। मतलब जैसी वो आकृति है सेम घुमाने पर वैसी ही आकृति दिखाई दे। जैसे फर्स्ट चित्र है स्क्वायर का, वर्ग का। वर्ग को एक बटा चार घुमाने पर वह ऐसा ही दिखाई देगा, लेकिन एक बटा तीन घुमाने पर ऐसा नहीं दिखाई देगा। एक बटा दो यानी पूरा आधा घुमा देने पर भी वो ऐसा ही दिखाई देगा।
ऐसे ही एरो एरो को हम कैसे भी घुमा ले, एक बटा चार घुमा ले, एक बटा दो घुमा ले, एक बटा तीन घुमा ले, वह ऐसा जो पहले शुरुआत में है वैसा नहीं दिखाई देगा। वह तभी ऐसा दिखाई देगा जब पूरा उसे पूरा एक चक्कर पूरा करके उसी स्थिति में ना लाया जाए। नेक्स्ट चित्र है त्रिभुज का, यानी ट्रायंगल का। ट्रायंगल एक बटा चार घुमाव में दिखाई देगा सेम इसी पोजीशन में, एक बटा दो घुमाव में नहीं दिखाई देगा। चाहे आप करके देख लो, आधा घुमाओगे तो चोच वाला हिस्सा नीचे आ जाएगा, जो वो ये वाली आकृति नहीं दिखाई देगी बनती हुई। और एक बटा तीन घुमाव में भी ये ऐसा ही दिखाई देगा, चाहे आप घुमा के देख लो इसे। नेक्स्ट चित्र है सर्कल का। सर्कल को आप कैसे भी घुमा लो वो सेम ऐसा ही दिखाई देगा जैसा शुरुआत में है। नेक्स्ट चित्र है स्टार का। स्टार एक बटा चार घुमाव में नहीं दिखाई देगा ऐसा, बाकी दोनों में ऐसे का ऐसा ही दिखाई देगा। सिक्स्थ है, सिक्स्थ वाली चित्र में एक बटा चार और एक बटा दो दोनों में वो ऐसा ही दिखाई देगा, लेकिन एक बटा तीन घुमाव में ऐसा नहीं दिखाई देगा। नेक्स्ट शेप है हार्ट की। हार्ट भी एक बटा चार, एक बटा दो और एक बटा तीन में बिल्कुल भी ऐसा दिखाई नहीं देगा। जब हम पूरा एक चक्कर करके उसे अपनी पहले वाली स्थिति में लाएंगे तभी वो ऐसा दिखाई देगा जैसा वो इस समय दिख रहा है। नेक्स्ट है एरो का। दो एरो बने हुए हैं, सिर्फ एक बटा दो घुमाव में वो ऐसे दिखाई देंगे, बाकी एक बटा चार और एक बटा तीन में ऐसे नहीं दिखाई देंगे, तो उन पे क्रॉस लगा लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में यह शब्द आईने में देखने पर कैसे दिखेंगे वो हमें बनाकर दिखाने हैं। जैसे पहला है car, C A R car. ये मान के चलो कार के राइट हैंड साइड पर यानी दाहिनी तरफ एक शीशा मिरर लगा हुआ है और हमें बताना है कि वो शीशे में कैसे दिखाई देगा। आप चाहो तो अपने घर वाले शीशे पर भी एक पेपर पर कार लिखो और उसे शीशे में देखकर देखो कि वो कैसा दिखाई दे रहा है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले आर आ जाएगा, वो भी उल्टा बना हुआ, फिर ए आ जाएगा और फिर सी आ जाएगा उल्टा बना हुआ। ऐसे ही सेकंड है English, E N G L I S H. जैसे मैंने लिखा हुआ है, समझ कुछ नहीं आ रहा मिरर के मिरर में देखने पर, लेकिन ये इंग्लिश ही है, लेकिन मिरर में देखने पर ये ऐसा दिखाई देगा। एच पहले, एस उल्टा, आई, फिर एल उल्टा, जी उल्टा, एन उल्टा और ई भी उल्टा। नेक्स्ट है 108। 108 मिरर में देखने पर 801 दिखाई देगा, लेकिन एक भी उल्टा बना होगा। नेक्स्ट है 13609। ये शीशे में दिखाई देने पर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। आप चाहो तो खुद भी इन सारे वर्ड्स को पेपर में लिखकर शीशे में, घर वाले शीशे में देख सकते हो ये कैसे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन पेपर को शीशे के लेफ्ट साइड में ही रखना, यानी बाईं ओर ही रखना। तो बच्चों ये था हमारा वीक थर्टीन का क्लास फिफ्थ का मैथ्स का Assignment. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आपको आगे भी ऐसी ही वीडियोस मिलती रहें।